परमाणु बमों की विनाशकारी शक्ति परमाणु विखंडन से आती है। Neutron उत्सर्जित करते समय नाभिक विभाजित हो जाते हैं और इस तरह ऊर्जा छोड़ते हैं। हालाँकि यह दुर्लभ है, परमाणु विखंडन अनायास हो सकता है या इसे neutron बमबारी द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है। यह लियो सोल्ड था जिसने सुझाव दिया था कि यदि एक परमाणु एक neutron को अवशोषित करता है, तो यह एक श्रृंखला प्रतिक्रिया शुरू करते हुए कई neutron को विभाजित और मुक्त करेगा। 235 के परमाणु द्रव्यमान वाला uranium समस्थानिक और दो सौ उनतालीस के परमाणु द्रव्यमान वाला plutonium समस्थानिक इसके लिए सबसे उपयुक्त हैं। चूँकि प्रत्येक विखंडन घटना के साथ दो या तीन neutron निकलते हैं, प्रतिक्रिया की पूर्व शर्त यह है कि विखंडनीय पदार्थ एक supercritical अवस्था में प्रवेश करना चाहिए, यानी इसका द्रव्यमान और घनत्व न्यूनतम मान से अधिक होना चाहिए। सहज विखंडन द्वारा जारी neutron नाभिक से टकराते हैं और उन्हें विभाजित करते हैं, जिससे आगे neutron निकलते हैं और श्रृंखला प्रतिक्रिया शुरू हो जाती है। uranium बमों में विखंडनीय सामग्री को कई अलग, छोटे टुकड़ों में रखा जाता है। जब ये टुकड़े विस्फोटकों द्वारा एक साथ धकेले जाने पर उनका संयुक्त द्रव्यमान क्रांतिक द्रव्यमान से अधिक हो जाता है और एक विस्फोट होता है। plutonium बमों में श्रृंखला प्रतिक्रिया शुरू करने के लिए विस्फोटक सामग्री को विस्फोटकों द्वारा संकुचित किया जाता है। Manhattan Project एक परमाणु बम के विकास के लिए एक अमेरिकी शोध कार्यक्रम था। भौतिकविदों की टीम का नेतृत्व Robert Oppenheimer ने किया था। Nazi Germany ने भी परमाणु बम विकसित करने का प्रयास किया, लेकिन सौभाग्य से असफल रहा। ओपेनहाइमर और उनकी टीम ने अपना लक्ष्य हासिल किया। 1945 में उन्होंने लिटिल बॉय नाम का एक uranium बम और फैट मैन नाम का plutonium बम बनाया। छब्बीस सात डब्ल्यू एस एक नौ चार पाँच को मित्र राष्ट्रों ने द्वितीय विश्व युद्ध को समाप्त करने के लिए तत्काल आत्मसमर्पण करने के लिए जापान को एक अल्टीमेटम भेजा। जब जापान ने अल्टीमेटम को खारिज कर दिया तो दो बम तैनात किए गए। 6 अगस्त को Hiroshima पर एनोला गे नामक एक बमवर्षक ने लिटिल बॉय को गिरा दिया और 9 अगस्त को नागासाकी पर बॉक्स कार नामक एक बी उनतीस बमवर्षक ने फैटमैन को गिरा दिया। दो हमलों ने भयानक विनाश किया। कुल मिलाकर 3000 से अधिक नागरिक मारे गए। कई पीढ़ियों बाद भी विकिरण प्रेरित उत्परिवर्तन के कारण बच्चे गंभीर जन्मजात विकारों के साथ पैदा हुए थे। परमाणु बमों की तैनाती ने जापान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। दो सौ उन्नीस पैंतालीस को युद्धपोत यूएसएस मिसौरी पर द्वितीय विश्व युद्ध के अंत को चिन्हित करने वाले आत्मसमर्पण के साधन पर हस्ताक्षर किए गए थे।